हाय फ्रेंड्स, आज मैं एक एनाल्जेसिक कैप्सूल का रिव्यू करने जा रहा हूँ। न्यूरोपैथिक पेन यानी नर्व्स के डैमेज होने के कारण होने वाला जो दर्द होता है उसे दूर करने के लिए इस मेडिसिन को लेने की एडवाइस की जाती है। प्रोनोवा कैप्सूल ब्रांड नेम से यह मार्केट में उपलब्ध होता है। वालेस फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा इसका प्रोडक्शन किया जाता है। कीमत की अगर बात करें तो टेन कैप्सूल का एक स्ट्रिप मार्केट में वन हंड्रेड एंड सिक्सटी four rupees का उपलब्ध होता है।
फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक आ जाएं और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। अगर फ्रेंड्स आपने इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल किया है तो आपके क्या-क्या एक्सपीरियंसेस रहे हैं कमेंट सेक्शन पर लिखकर ज़रूर शेयर करें। वीडियो को फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इसके कुछ वैकल्पिक ब्रांड्स के बारे में। तो फ्रेंड्स, फाइब्रोजोसिक एला कैप्सूल जिसे गोदरेज फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, प्रोनोवा कैप्सूल जिसे वालास फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, प्रीगाबा फोर्ट कैप्सूल जिसे टोरेंट फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, प्री गैप फोर्ट 75 कैप्सूल जिसे टोरेंट फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है और मैक्समाला फोर्ट कैप्सूल जिसे सन फार्मास्यूटिकल्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। फ्रेंड्स, मार्केट में मिलने वाले सेम कंपोजिशन के साथ उपलब्ध है कुछ ऐसे ब्रांड्स हैं जो आप इस प्रोडक्ट के न मिलने की स्थिति पर भी परचेस करके अपना काम चला सकते हैं, क्योंकि इसका जो मॉलिक्यूल्स होता है और जो इसके जो कंपोजिशन होते हैं वह अन्य प्रोडक्ट में भी सेम होते हैं और आपको इफेक्ट भी सेम मिलता है। फ्रेंड्स, देखते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसमें alpha lipoic acid 100 milligram, folic acid 1.5 milligram, methyl cobalamin 750 microgram, pregabalin 75 milligram, vitamin B six यानी पायरिडॉक्सिन 3 मिलीग्राम की मात्रा में उपलब्ध होता है।
अब फ्रेंड्स बात करते हैं इसके कुछ प्रमुख इस्तेमाल के बारे में। तो जैसा मैंने पहले आपको सजेस्ट किया है, न्यूरोपैथिक पेन के इलाज के लिए इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। अब इसके देखते हैं कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, उनींदापन का लगना, नींद का अधिक आना, टायर्डनेस का लगना और बॉडी के जो मूवमेंट्स होते हैं उनका अनकोऑर्डिनेशन होना इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट के रूप में देखे गए हैं। अब देखते हैं कि फ्रेंड्स इस मेडिसिन को कैसे इस्तेमाल करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इस मेडिसिन को डॉक्टर के द्वारा निर्धारित डोज और ड्यूरेशन के अनुसार इस्तेमाल करना चाहिए। इस मेडिसिन को तोड़ना, कुचलना, चबाना या पीसना नहीं चाहिए। इस मेडिसिन को खाली पेट लेने के लिए आपको एडवाइस किया जाता है। इस चीज़ को आपको आवश्यक रूप से ध्यान रखना चाहिए। अब देखते हैं फ्रेंड्स ये मेडिसिन काम कैसे करती है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, हालांकि मैंने आपको कंपोजिशन के सेक्शन में पहले भी डिटेल किया है, यह मेडिसिन पांच दवाओं का एक समूह होता है। पांच दवाओं से मिलकर यह दवा बनी हुई होती है। इसमें अल्फ़ा लिपोइक एसिड होता है, फोलिक एसिड होता है, मिथाइल कोबालामिन होता है, प्रीगाबालिन और विटामिन बी सिक्स यानी पायरिडॉक्सिन होता है।
अल्फा लिपोलिक जो एसिड होता है वह प्राकृतिक रूप से रहने वाला एक फैटी एसिड होता है जो कि मस्तिष्क और नसों के जो टिश्यूज़ होते हैं उनमें सुरक्षात्मक प्रभाव डालता है। फोलिक एसिड जो वेंस और आर्टरीज़ होते हैं उनको आवश्यक पोषक तत्व प्रदान करता है। मिथाइल कोबालामिन और विटामिन बी सिक्स यानी पायरिडॉक्सिन जो होता है यह विटामिन बी का ही एक रूप होता है जो माइलिन के उत्पादन में मदद करता है। यह नर्व फाइबर की सुरक्षा प्रदान करता है और क्षतिग्रस्त जो नर्व्स होती हैं उनको दोबारा रिपेयर करता है और ठीक करता है। प्रीगाबालिन एक अल्फा टू डेल्टा लिग्नॉइड होता है जो आपके शरीर में कुछ दर्द उत्पन्न करने वाले केमिकल्स होते हैं उन्हें ख़त्म करता है, उन्हें रोकता है और इस प्रकार आपको जो न्यूरोपैथिक पेन होता है, जो मसल्स के डैमेज होने, जो सॉरी नर्व्स के डैमेज होने के कारण होने वाला जो पेन होता है वह जो उत्पन्न होता है उसे यह ख़त्म करता है, जिसके कारण आपको अपने लक्षणों में राहत महसूस होती है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स इससे जुड़ी कुछ अन्य बातों के बारे में। तो फ्रेंड्स ये जो टैबलेट या कैप्सूल होता है यह डायबिटीज़ या किसी अन्य कारण से होने वाले जो नसों के दर्द होती है, जो नर्व्स में पेन होता है, उसके लिए इस मेडिसिन को इस्तेमाल किया जाता है। इसके साइड इफ़ेक्ट यूजुअली बहुत माइल्ड होते हैं और अपने से ठीक हो जाते हैं समय के साथ साथ, परंतु अगर किसी प्रकार से आपको अधिक प्रॉब्लम हो रही है तो आपको अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। कॉमन जो इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं उसके सेक्शन में मैंने आपको बताया है कि इसको लेने से आपको अधिक मात्रा में नींद आ सकती है, इसलिए आपको ऐसे कंडीशन में ड्राइविंग नहीं करना चाहिए, साथ ही एकाग्रता वाले काम को नहीं करना चाहिए। इस मेडिसिन को लेने के दौरान आपको अल्कोहल का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि यह अत्यधिक ड्राउजीनेस या स्लीपीनेस के लक्षण आपके शरीर में पैदा कर सकती है। अगर कुछ अनयूजुअल चेंजेस लगते हैं, मूड बिहेवियर चेंज होता है या किसी प्रकार का डिप्रेशन होता है या सुसाइडल थॉट्स वगैरह आते हैं तो आपको तुरंत मेडिसिन बंद करके अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। इस मेडिसिन को बिना डॉक्टर की एडवाइस के बंद नहीं करना चाहिए, आपको कुछ कॉम्प्लिकेशंस भी हो सकते हैं। अब फ्रेंड्स इसके कुछ स्पेसिफिक जो फीचर्स होते हैं हेल्थ से रिलेटेड उसके बारे में बात करते हैं। अगर आप गर्भावस्था में हैं या स्तनपान करा रहे हैं तो यह एडवाइजेबल है कि आप अपने डॉक्टर से इस बारे में परामर्श कर लें। किडनी और लीवर रोग से जुड़ी किसी समस्या का सामना अगर आप कर रहे हैं तो बेहतर होगा कि आप अपने डॉक्टर से परामर्श करें, उसके पश्चात ही मेडिसिन का सेवन करें। तो फ्रेंड्स ये था एक छोटा सा रिव्यू मेडिसिन के ऊपर। मैं उम्मीद करता हूँ कि फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरह हेल्थ रिलेटेड और मेडिसिन के रिव्यू से संबंधित वीडियोस हमारे चैनल पर आते रहते हैं। अतः आप अगर इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे, नोटिफिकेशन को भी प्रेस करेंगे तो आपके पास कोई भी नोटिफिकेशन मिस नहीं होगा और कभी भी आप हमारे वीडियो को मिस नहीं करेंगे। इस वीडियो में फ्रेंड्स बस इतना ही। किसी अन्य अच्छे टॉपिक के साथ आपसे फिर मुलाकात करता हूँ। तब तक के लिए गुड बाय, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद। फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक आ जाएं और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। अगर फ्रेंड्स आपने इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल किया है तो आपके क्या-क्या एक्सपीरियंसेस रहे हैं कमेंट सेक्शन पर लिखकर ज़रूर शेयर करें।
वीडियो को फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इसके कुछ वैकल्पिक ब्रांड्स के बारे में। तो फ्रेंड्स, फाइब्रोजोसिक एला कैप्सूल जिसे गोदरेज फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, प्रोनोवा कैप्सूल जिसे वालास फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, प्रीगाबा फोर्ट कैप्सूल जिसे टोरेंट फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, प्री गैप फोर्ट 75 कैप्सूल जिसे टोरेंट फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है और मैक्समाला फोर्ट कैप्सूल जिसे सन फार्मास्यूटिकल्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। फ्रेंड्स, मार्केट में मिलने वाले सेम कंपोजिशन के साथ उपलब्ध है कुछ ऐसे ब्रांड्स हैं जो आप इस प्रोडक्ट के न मिलने की स्थिति पर भी परचेस करके अपना काम चला सकते हैं, क्योंकि इसका जो मॉलिक्यूल्स होता है और जो इसके जो कंपोजिशन होते हैं वह अन्य प्रोडक्ट में भी सेम होते हैं और आपको इफेक्ट भी सेम मिलता है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं इसके कुछ प्रमुख इस्तेमाल के बारे में। तो जैसा मैंने पहले आपको सजेस्ट किया है, न्यूरोपैथिक पेन के इलाज के लिए इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। अब इसके देखते हैं कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, उनींदापन का लगना, नींद का अधिक आना, टायर्डनेस का लगना और बॉडी के जो मूवमेंट्स होते हैं उनका अनकोऑर्डिनेशन होना इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट के रूप में देखे गए हैं। अब देखते हैं कि फ्रेंड्स इस मेडिसिन को कैसे इस्तेमाल करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इस मेडिसिन को डॉक्टर के द्वारा निर्धारित डोज और ड्यूरेशन के अनुसार इस्तेमाल करना चाहिए। इस मेडिसिन को तोड़ना, कुचलना, चबाना या पीसना नहीं चाहिए। इस मेडिसिन को खाली पेट लेने के लिए आपको एडवाइस किया जाता है। इस चीज़ को आपको आवश्यक रूप से ध्यान रखना चाहिए। अब देखते हैं फ्रेंड्स ये मेडिसिन काम कैसे करती है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, हालांकि मैंने आपको कंपोजिशन के सेक्शन में पहले भी डिटेल किया है, यह मेडिसिन पांच दवाओं का एक समूह होता है। पांच दवाओं से मिलकर यह दवा बनी हुई होती है। इसमें अल्फ़ा लिपोइक एसिड होता है, फोलिक एसिड होता है, मिथाइल कोबालामिन होता है, प्रीगाबालिन और विटामिन बी सिक्स यानी पायरिडॉक्सिन होता है। अल्फ़ा लिपोइक जो एसिड होता है वह प्राकृतिक रूप से रहने वाला एक फैटी एसिड होता है जो कि मस्तिष्क और नसों के जो टिश्यूज़ होते हैं उनमें सुरक्षात्मक प्रभाव डालता है। फोलिक एसिड जो वेंस और आर्टरीज़ होते हैं उनको आवश्यक पोषक तत्व प्रदान करता है। मिथाइल कोबालामिन और विटामिन बी सिक्स यानी पायरिडॉक्सिन जो होता है यह विटामिन बी का ही एक रूप होता है जो माइलिन के उत्पादन में मदद करता है। यह नर्व फाइबर की सुरक्षा प्रदान करता है और क्षतिग्रस्त जो नर्व्स होती हैं उनको दोबारा रिपेयर करता है और ठीक करता है। प्रीगाबालिन एक अल्फ़ा टू डेल्टा लिग्नोइड होता है जो आपके शरीर में कुछ दर्द उत्पन्न करने वाले केमिकल्स होते हैं उन्हें ख़त्म करता है, उन्हें रोकता है और इस प्रकार आपको जो न्यूरोपैथिक पेन होता है, जो मसल्स के डैमेज होने, जो सॉरी नर्व्स के डैमेज होने के कारण होने वाला जो पेन होता है वह जो उत्पन्न होता है उसे यह ख़त्म करता है, जिसके कारण आपको अपने लक्षणों में राहत महसूस होती है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स इससे जुड़ी कुछ अन्य बातों के बारे में। तो फ्रेंड्स ये जो टैबलेट या कैप्सूल होता है यह डायबिटीज़ या किसी अन्य कारण से होने वाले जो नसों के दर्द होती है, जो नर्व्स में पेन होता है, उसके लिए इस मेडिसिन को इस्तेमाल किया जाता है।
इसके साइड इफ़ेक्ट यूजुअली बहुत माइल्ड होते हैं और अपने से ठीक हो जाते हैं समय के साथ साथ, परंतु अगर किसी प्रकार से आपको अधिक प्रॉब्लम हो रही है तो आपको अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। कॉमन जो इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं उसके सेक्शन में मैंने आपको बताया है कि इसको लेने से आपको अधिक मात्रा में नींद आ सकती है, इसलिए आपको ऐसे कंडीशन में ड्राइविंग नहीं करना चाहिए, साथ ही एकाग्रता वाले काम को नहीं करना चाहिए। इस मेडिसिन को लेने के दौरान आपको अल्कोहल का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि यह अत्यधिक ड्राउजीनेस या स्लीपीनेस के लक्षण आपके शरीर में पैदा कर सकती है। अगर कुछ अनयूजुअल चेंजेस लगते हैं, मूड बिहेवियर चेंज होता है या किसी प्रकार का डिप्रेशन होता है या सुसाइडल थॉट्स वगैरह आते हैं तो आपको तुरंत मेडिसिन बंद करके अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। इस मेडिसिन को बिना डॉक्टर की एडवाइस के बंद नहीं करना चाहिए, आपको कुछ कॉम्प्लिकेशंस भी हो सकते हैं। अब फ्रेंड्स, इसके कुछ स्पेसिफिक जो फीचर्स होते हैं हेल्थ से रिलेटेड, उसके बारे में बात करते हैं। अगर आप गर्भावस्था में हैं या स्तनपान करा रहे हैं तो यह एडवाइजेबल है कि आप अपने डॉक्टर से इस बारे में परामर्श कर लें। किडनी और लीवर रोग से जुड़ी किसी समस्या का सामना अगर आप कर रहे हैं तो बेहतर होगा कि आप अपने डॉक्टर से परामर्श करें, उसके पश्चात ही मेडिसिन का सेवन करें। तो फ्रेंड्स, ये था एक छोटा सा रिव्यू मेडिसिन के ऊपर। मैं उम्मीद करता हूँ कि फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरह हेल्थ रिलेटेड और मेडिसिन के रिव्यू से संबंधित वीडियोस हमारे चैनल पर आते रहते हैं। अतः आप अगर इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे, नोटिफिकेशन को भी प्रेस करेंगे तो आपके पास कोई भी नोटिफिकेशन मिस नहीं होगा और कभी भी आप हमारी वीडियो को मिस नहीं करेंगे। इस वीडियो में फ्रेंड्स बस इतना ही। किसी अन्य अच्छे टॉपिक के साथ आपसे फिर मुलाकात करता हूँ। तब तक के लिए गुड बाय, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।